हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिज-, <clears throat> डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ेंगे डी तथा f block element के ऑब्जेक्टिव की सीरीज। इस चैप्टर से 4 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव आएंगे हमारे एग्जाम में। ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि अभी तक एक या दो ही नंबर के ऑब्जेक्टिव आ रहे थे, लेकिन यहाँ पर डी और f block element का जो वेटेज है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो स्टार्ट करते हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिल इन द ब्लैंक्स। तो फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, F E C O N I धातुओं को क्या कहते हैं? F E C O N I metals are called, it is said. तो इनको लोह चुंबकीय पदार्थ कहा जाता है, फेरोमैग्नेटिक कहा जाता है। तो लोह चुंबकीय पदार्थ या फेरोमैग्नेटिक, तो याद रखेंगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है बेटा। ये फिजिक्स में भी आपसे पूछा जाता है कि लोह चुंबकीय पदार्थ के एग्जाम्पल क्या है, तो फेरोमैग्नेटिक। कौन कौन से सब्सटेंस होते हैं? Iron, cobalt and nickel. Next जो हमारा क्वेश्चन है वो है परमाणु क्रमांक में वृद्धि के साथ त्रिसंयोजी धनायनों का आकार क्रमशः खालिस्तान हो जाता है। तो जैसे जैसे जो परमाणु क्रमांक में वृद्धि होती है वैसे वैसे आपको बताना है कि धनायनों के आकार में क्या होता है। The size of trivalent cation gradually dash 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 with increase in atomic number. तो एटॉमिक नंबर इंक्रीज होने का मीनिंग है कि न्यूक्लियस का जो चार्ज है वो इंक्रीज होगा, और चार्ज अगर न्यूक्लियस का इंक्रीज हुआ तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज होगा, जिससे ये जो साइज होगा ये क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो साइज ऑफ जो कैटायन है वो डिक्रीज होगा, तो हमारे धन आयनों का आकार जो है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, थर्ड क्वेश्चन है, निम्नतर ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करने वाले संक्रमण धातु खालिस्तान प्रकृति के होते हैं। Transition metal showing lower oxidation state are of nature. तो जिनका भी न-, ऑक्सीडेशन नंबर लो होता है उनका नेचर क्या होता है? तो हमने देखा है कि जिनका भी ऑक्सीडेशन नंबर लो होता है उनका जो नेचर होता है वो क्षारीय होता है। क्षारीय होता है, इसका मीनिंग है कि बेसिक नेचर के होते हैं। तो जितना हमारे <clears throat> ऑक्सीकरण अवस्था कम होगा उतना ये क्षारीय प्रकृति बेसिक कैरेक्टर के होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, जिंक जो है, अगर जिंक का ऑक्सीडेशन नंबर की बात करें तो जिंक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D ten four S two और डी में टेन इलेक्ट्रॉन है, सभी पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, केवल ये अपने दो इलेक्ट्रॉन जो लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन है इनसे केवल बॉन्डिंग कर सकता है, बाकी ये जो डी ब्लॉक है ये बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, बंध बनाने में भाग नहीं लेंगे। तो जिंक का जो ऑक्सीकरण अंक है वो केवल और केवल कितना होगा, धन दो। तो zinc show only plus two oxidation state. Next question लेते हैं, f block के तत्व क्या कहलाते हैं? तो F block elements are called dash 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 element. F block element को हम अंतर संक्रमण तत्व कहते हैं, अंतर संक्रमण तत्व। इन्हों, इन्हें को कभी-कभी कोई अंतः संक्रमण तत्व भी कहते हैं, इनको इनर ट्रांजिशन एलिमेंट बोलेंगे, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, F block elements are called inner transition element and D block elements are called transition element. Next question, question number six है, संक्रमण तत्व और उनके यौगिक खालिस्तान का कार्य करते हैं। Dash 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 functions of transition elements and their compound. तो ट्रांजिशन एलिमेंट संक्रमण तत्व जो है वो उत्प्रेरक की भांति कार्य करते हैं। उत्प्रेरक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है संक्रमण तत्वों का। तो कैटालिस्ट जो होते हैं वो कौन होते हैं? हमारे ट्रांजिशन एलिमेंट। तो कैटालिक प्रॉपर्टी होती है इनमें और इसलिए इनका यूज कैटालिटिक कैटालिस्ट के हाँ, तरफ से करते हैं, मतलब कैटालिक की तरह करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवंथ नंबर का, अंतः संक्रमण तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? The general electronic configuration of inner transition elements. अंतर संक्रमण तत्व inner transition element F block के एलिमेंट को हम बोलेंगे, और f block element जो है उनमें जो कॉन्फ़िगरेशन होता है लास्ट सेल का, जो इलेक्ट्रॉन है वो फिल किया जाता है एन माइनस टू एफ में। तो एन माइनस टू एफ में वन टू फोर्टीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, एन माइनस वन डी में जीरो टू वन इलेक्ट्रॉन होते हैं, एंड एन एस जो लास्ट सेल है उसमें टू इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये है उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लास्ट सेल का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी ब्लॉक एलिमेंट को क्या कहा जाता है? अभी बताया था मैंने ट्रांजिशन एलिमेंट या फिर इन्हें संक्रमण तत्व कहा जाता है। तो ट्रांजिशन एलिमेंट याद रखेंगे या संक्रमण तत्व। तो हिंदी में हम इनको संक्रमण तत्व बोलते हैं और इंग्लिश में ट्रांजिशन मेटल्स बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम अंतर संक्रमण श्रेणी के तत्व क्या कहलाते हैं? अभी जो f block element है F block element में लास्ट सेल <clears throat> जो हो सकता है वो फोर एफ हो सकता है जिसमें इलेक्ट्रॉन इंसर्ट होगा, या फिर फाइव एफ हो सकता है। अगर फोर एफ होता है, हम बोल रहे हैं कि f block element जो है उनको हम टू कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। अगर लास्ट सेल फोर एफ में इलेक्ट्रॉन इंसर्ट होता है तो that that <clears throat> या those are called lanthanide. And अगर फाइव एफ में इलेक्ट्रॉन इंसर्ट होता है, फाइव एफ में इलेक्ट्रॉन प्रवेश करता है फाइव एफ उपकोष में, तो उनको हम बोलते हैं एक्टिनाइड। तो लेंथेनाइड एंड एक्टिनाइड, तो हमारा जो आंसर है वो है lanthanide. Lanthanide is correct answer होगा कि जो फर्स्ट है, फर्स्ट सीरीज जो f block element की वो लैंथेनाइड होती है और सेकंड जो होती है उसको एक्टिनाइड कहा जाता है। अब हम पढ़ेंगे एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए, answer in one word or sentence. First question है, copper and copper two plus ion में से कौन सा आयन कलर <coughs> रंगहीन होता है? Which ion is colourless in copper plus one and copper two plus. तो अगर कॉपर प्लस वन का हम कॉन्फ़िगरेशन बनाएँ तो कॉन्फ़िगरेशन होगा three D ten four S zero, और कॉपर टू प्लस का अगर हम कॉन्फ़िगरेशन राइट करें तो होगा three D nine four S zero. अब थ्री डी टेन का मीनिंग है, आप जानते हैं कि डी में कितने इलेक्ट्रॉन है, टेन इलेक्ट्रॉन है और कोई भी अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है। अगर ऐसा है अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है, सभी इलेक्ट्रॉन पेयर्ड है, तो ये कलरलेस होता है। और अगर एक भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है तो वो कैसा होता है, कलरफुल। कॉपर टू प्लस जो है वो कलरफुल होता है और ये कौन से कलर का होता है, ब्लू कलर का। तो हमारा आंसर होगा सी यू प्लस वन जो होता है वो कैसा होगा, कलरलेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेंथेनाइड एक्टिनाइड में कौन सी श्रेणी उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करती है? तो हमने एक डिफरेंस देखा था, difference between lanthanide and actinide, तो उसमें हमने क्वेश्चन पढ़ा है, मतलब पॉइंट पढ़ा है कि लेंथेनाइड जो है plus three plus two plus four oxidation state show करते हैं लेंथेनाइड। लेकिन जो एक्टिनाइड होते हैं उनका oxidation number three four five and six भी हो सकता है। तो हमारा जो आंसर होगा कि कौन हायर ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, तो हायर ऑक्सीडेशन शो स्टेट के लिए हम बोल सकते हैं कि एक्टिनाइड जो है हायर ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लैंथेनम की कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था सबसे अधिक स्थायी है? लैंथेनम 57 नंबर का एलिमेंट होता है और उसकी plus three oxidation number state highest stable होती है, अधिक स्थायी होती है। तो धन तीन लैंथेनम का ऑक्सीडेशन स्टेट स्थायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ ई थ्री पॉजिटिव में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की कितनी संख्या होती है? आयरन जो है उसका एटॉमिक नंबर, आयरन का परमाणु क्रमांक 26 होता है। उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, electronic configuration three D six four S two होता है। तो ये उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। अब हमको बोला है प्लस थ्री कंडीशन में अनपेड इलेक्ट्रॉन बताना है तो प्लस थ्री कंडीशन पहले हम बनाते हैं। ये है थ्री डी और यहाँ होगा फोर एस। फोर एस में यहाँ one two three four five six और टू इलेक्ट्रॉन यहाँ होंगे। अब प्लस थ्री का मीनिंग क्या है आपको आना चाहिए। प्लस थ्री का मीनिंग है कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर हो जाएँगे और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर हो जाएगा। अगर ऐसा होगा तो देखिए क्या होगा, यहाँ से भी ये दोनों इलेक्ट्रॉन बाहर चले गए। अगर इलेक्ट्रॉन बाहर चले गए हैं तो ये ब्लैंक हो जाएगा और इसमें कितना होगा, एक इलेक्ट्रॉन रहेगा। थ्री इलेक्ट्रॉन को बाहर करना है तो टू इलेक्ट्रॉन फोर एस से और वन इलेक्ट्रॉन एस सब <clears throat> ऑर्बिटल से बाहर जाएगा। अब हमारे पास अनपेड देखें तो कितने हो जाएँगे, फाइव। तो एफ ई थ्री पॉजिटिव जो होता है उसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, फाइव होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन राइट करते हैं, देखते हैं, सॉरी, डी ब्लॉक के तत्वों में जिंक परिवर्ती संयोजकता प्रदर्शित नहीं करता क्यों? तो अभी मैंने आपको बताया था कि जिंक का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है it is three D ten four S two. ये केवल अपने टू इलेक्ट्रॉन से बॉन्डिंग कर सकता है, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन है, लेकिन यहाँ पर डी में कितने इलेक्ट्रॉन है, टेन, और कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है, all electrons are paired, so it's show only plus two oxidation state. इसलिए ये केवल और केवल धन दो ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाएगा, इसके अलावा कोई ऑक्सीडेशन नंबर, कोई ऑक्सीकरण अवस्था नहीं दर्शाएगा। नेक्स्ट है, कॉपर की सर्वाधिक महत्वपूर्ण ऑक्सीकरण अवस्था कौन सी है? The most important oxidation state of copper is. देखिए अगर कॉपर की अभी हमने टू ऑक्सीडेशन स्टेट देखी थी, plus one and plus two, ये जो दोनों ऑक्सीडेशन स्टेट में इसमें अगर हम देखें तो ये कलरलेस होता है, कोई कलर शो नहीं करेगा, क्योंकि डी में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, टेन, और यहाँ डी में कितने होते हैं, नाइन, तो ये कलरफुल होता है, और ये कलरफुल होता है तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर जो है प्लस टू जो है वो मोर स्टेबल होता है और इम्पोर्टेंट भी होता है इसी का, तो plus two oxidation state copper का इंपॉर्टेंट है। f ब्लॉक के तत्वों को कितनी सीरीज में डिवाइड किया है? In how many categories are the elements of F block divided? F block elements divide होते हैं टू कैटेगरी में, four F and five F. Four F is called lanthanide and five F is called actinide. तो इसका जो क्वेश्चन का आंसर है वो होगा टू कैटेगरी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, लुनार कास्टिक किसे कहते हैं? What is a lunar caustic? तो ये आपको फार्मूला याद रखना है, A G N O three, A G N O three is a silver nitrate. और सिल्वर नाइट्रेट आपने कहीं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, Tollens reagent, ammoniacal silver nitrate is called Tollens reagent. तो ये वही है जिसका एक दूसरा नाम है लुनार कास्टिक।
डी ब्लॉक के तत्वों में जिंक, अभी बताया मैंने जिंक क्यों नहीं शो करता, क्योंकि उसका जो डी ब्लॉक है वो डी कैसा है, कंप्लीट है। तो डी कंप्लीट है और इस कारण ये डी कंप्लीट है, इस कारण जिंक अपने ऑक्सीडेशन स्टेट को चेंज नहीं कर सकता। H G C L two and K I का क्षारीय विलयन क्या कहलाता है? What is an alkaline solution of H G C L two and K I? ये दोनों रिएक्शन करके एक सब्सटेंस फॉर्म करते K two H G I four, K two H G I four plus K O H, इन दोनों का जो मिक्सचर होता है उसे हम बोलते हैं नेसलर अभिकर्मक। नेसलर अभिकर्मक याद रखेंगे, ये नेसलर्स रिएजेंट होता है। K two H G I four plus K O H, alkaline solution of H G C L two and K I are called Nessler's reagent. संक्रमण धातुओं के लवण सामान्य रंगीन होते हैं। Salt of transition metals are generally coloured. Why? Coloured होने के दो रीजन है। जो डी है, डी ब्लॉक, उस डी ब्लॉक में क्या होता है, अनपेड इलेक्ट्रॉन होते हैं। D block has unpaired electron. D उपकोष जो है उसमें क्या होते हैं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। और इन अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों के कारण इनमें होता है डीडी ट्रांजिशन, डीडी संक्रमण होता है। तो दो रीजन लिख सकते हैं हम, पहला रीजन D block has unpaired electron और सेकंड हम लिख सकते हैं डीडी संक्रमण, डीडी ट्रांजिशन। तो डीडी ट्रांजिशन के कारण भी क्या होता है, ये जो डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं कलरफुल होते हैं। नेक्स्ट है, हमको मैच द कॉलम देखना है। फर्स्ट है मैच द कॉलम में इंपॉर्टेंट हो सकता है ये, इसमें से मुझे ऐसा लगता है कि एक या दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे। फर्स्ट है क्वाइन मेटल, सिक्का धातु। तो क्वाइन मेटल की बात करें तो क्वाइन किससे बनता है बेटा? तो क्वाइन मेटल में हम किसको यूज कर सकते हैं? हम यूज कर सकते हैं कॉपर, गोल्ड एंड सिल्वर। ये तीनों जो है यूज की जाती है क्वाइन मेटल के फॉर्म में। ये क्वाइन मेटल होती है हमारी। नेक्स्ट है अधिकतम अनुचुंबकी है। आपको ये जो बेस्ट है इनमें से बताना है कि कौन जो है अनुचुंबकीय, अनुचुंबकीय मतलब पैरामैग्नेटिक। पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी किसमें होगी? पैरामैग्नेटिक। पैरामैग्नेटिक अगर हम देखें तो M N two positive, M N two positive जो है वो है पैरामैग्नेटिक। तो हमारा जो क्वाइन मेटल है उसका ये हो जाएगा फर्स्ट का, और paramagnetic property M N two positive में मैक्सिमम होगी। एम एन जो होता है टू पॉजिटिव, इसका ऑक्सीडेशन नंबर ये टू होगा अगर, तो ये इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा। डी में फाइव इलेक्ट्रॉन होंगे जो कि अनपेयर्ड होंगे, और डी में अगर फाइव इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है तो वो क्या होगा? Highly paramagnetic. नेक्स्ट है प्लेटिनम धातु। तो प्लेटिनम धातु जो है वो क्या है, हमको यहाँ पर बेस्ट मिलाना है कि वो एक्टिनाइड है, f block element है, डी ब्लॉक एलिमेंट है। तो हम देखते हैं, अभी तो मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा है, मेरे हिसाब से वो डी ब्लॉक एलिमेंट है। दुर्लभ मृदा तत्व, तो रेयर अर्थ मेटल, ये है रेयर अर्थ और मेटल। तो रेयर अर्थ मेटल के फॉर्म में हम किसको यूज़ करते हैं? f block element को। सॉरी ये फोर्थ है, फोर्थ हो जाएगा रेयर अर्थ मेटल। रंगहीन एंड प्रतिचुंबकीय, तो ये जो है हमारा फिफ्थ हो जाएगा, ये कलरलेस होगा और डायमैग्नेटिक होगा, तो कलरलेस एंड डायमैग्नेटिक। नेक्स्ट है कि जब भी हम क्या करते हैं, ऑयल का हाइड्रोजिनेशन करते हैं, तो ऑयल का हाइड्रोजिनेशन करते हैं तो कौन सा मेटल यूज किया जाता है? तो वहाँ मेटल यूज किया जाता है निकिल। याद रखेंगे रेने निकिल, निकिल जो है वो कैटालिस्ट की तरह बिहेव करता है, और ये कहाँ यूज किया जाता है? ऑयल के हाइड्रोजिनेशन में। तो यहाँ पर ये जो है हाइड्रोजिनेशन है, ये हाइड्रोजिनेशन हम किसका करेंगे, के लिए किसका यूज करेंगे? निकिल का। नेक्स्ट है ऑल रेडियो धर्मी, सभी रेडियोधर्मी। तो रेडियोधर्मी मतलब रेडियो एक्टिव कौन होते हैं? तो रेडियो एक्टिव की बात कर रहे हैं तो रेडियो एक्टिव, रेडियो एक्टिव के फॉर्म में एक्टिनाइड होते हैं। All elements of actinides are radioactive in nature. Last है वर्ग समतलीय, स्क्वायर प्लेनर किसकी ज्योमेट्री होती है? तो स्क्वायर प्लेनर के फॉर्म में किसकी ज्योमेट्री होगी? एट की। मैं रिपीट कर रहा हूं, मैं इस कॉलम। फर्स्ट है कॉइन मेटल, तो कॉइन मेटल के फॉर्म में हम किसका यूज करते हैं? आयरन, कोबाल्ट, सॉरी आयरन बोल गया, कॉपर और सिल्वर एंड गोल्ड। ये होगा हमारा फर्स्ट आंसर। सेकंड है मैक्सिमम पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी, तो मैक्सिमम पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी अगर हम देखें तो किसकी होना चाहिए? तो एम एन टू पॉजिटिव की होना चाहिए, क्योंकि इसमें डी में फाइव इलेक्ट्रॉन है। थर्ड है प्लेटिनम, तो प्लेटिनम जो है वो एक्चुअल में कौन सा मेटल होता है? डी ब्लॉक का। तो डी ब्लॉक एलिमेंट इसमें गिवन नहीं है तो हम यूज़ कर लेंगे डी ब्लॉक। इसको कैंसिल कर देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ मैं डी ब्लॉक। क्या यूज़ कर लेते हैं? डी ब्लॉक। तो डी ब्लॉक एलिमेंट होता है, यहाँ राइट कर देता हूँ डी ब्लॉक। और डी ब्लॉक के फॉर्म में कौन होगा? प्लेटिनम। थर्ड। फोर्थ की बात करें तो rare earth metal, rare earth metal कौन होता है? f block element, तो फोर्थ ये हो जाएगा। नेक्स्ट है रंगहीन एवं प्रतिचुंबकीय डायमैग्नेटिक कौन होता है? कलरलेस कौन होता है? तो हमारा जिंक टू पॉजिटिव क्या होगा? कलरलेस और डायमैग्नेटिक, क्योंकि इसमें डी में टेन इलेक्ट्रॉन है, कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है। नेक्स्ट है ऑयल जो है, तो ऑयल का हाइड्रोजिनेशन करना है तो उसमें हाइड्रोजन यूज होता है, और हाइड्रोजन जब भी यूज होगा तो कैटालिस्ट के फॉर्म में किसका? निकिल का यूज किया जाएगा। जब भी हाइड्रोजन से रिएक्शन होती है, रिडक्शन होता है, तो nickel as a catalyst use किया जाता है। सभी रेडियोधर्मी ऑल रेडियो एक्टिव, तो रेडियो एक्टिव के फॉर्म में एक्टिनाइट्स होते हैं। हमने पढ़ा लेंथेनाइड एक्टिनाइड में डिफरेंस जो होता है, तो एक्टिनाइड में केवल एक ही प्रोमीथियम जो होता है वो एक अकेला एलिमेंट जो रेडियो एक्टिव है, बाकी सब नॉन रेडियो एक्टिव, जबकि actinides all are radio active, सभी रेडियो एक्टिव होते हैं। वर्ग समतलीय स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर किसका होता है? एक्सी एफ फोर का होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम राइट करते हैं। अब हमारा क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। मैंने मल्टीपल चॉइस में से चॉइस सब हटा दिए, डायरेक्ट क्या किया है, केवल क्वेश्चन और उसके आंसर डिस्कस करेंगे। संक्रमण तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? The general electronic configuration of transition element. तो ट्रांजिशन एलिमेंट का आपको क्या आना चाहिए? Electronic configuration. बेटा डी में इलेक्ट्रॉन इंसर्ट होता है और कौन सी डी में होता है? एन माइनस वन डी में। कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? One to ten. And N S जो लास्ट सेल है उसमें भी इलेक्ट्रॉन का कॉन्फ़िगरेशन वन टू टू होता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, general electronic configuration of transition element. Next है लेंथेनाइड संकुचन का कारण क्या है? Lanthanide contraction is due to, क्यों हो रहा है लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन? तो होता है f ब्लॉक जो है, f ब्लॉक का जो दुर्बल परिरक्षण प्रभाव है, दुर्बल परिरक्षण प्रभाव, जो स्क्रीनिंग इफेक्ट होता है, स्क्रीनिंग इफेक्ट, जो स्क्रीनिंग इफेक्ट होगा of F block is are very weak in nature, weak होता है स्क्रीनिंग इफेक्ट। और स्क्रीनिंग इफेक्ट के वीक होने से क्या हो जाता है, ये जो लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन है वो होता है। लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन का जो मेन रीजन है वो है f ब्लॉक एलिमेंट में इलेक्ट्रॉन इंसर्ट होता है और उसका जो परिरक्षण प्रभाव है बहुत दुर्बल होता है। Screening effect of F block elements are very weak in nature.
मोहर्स लवण का formula, the general formula Mohr salt, तो Mohr salt ferrous ammonium sulphate. बेटा टाइट्रेशन आप करेंगे तो उसमें ये आपको पूछा जाएगा, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टाइट्रेशन में, प्रैक्टिकल में आपसे जो भी एग्जामिनर आएगा वो पूछेगा बेटा what is ferrous ammonium sulphate. आपको N by twenty, N by thirty solution दिया रहेगा, बोलेंगे कौन सा सॉल्यूशन है, इसका फार्मूला क्या होता है, तो जनरल फार्मूला याद रखेंगे F E S O four dot N H four twice S O four dot six H two O is a Mohr salt, it is a double salt, ये द्विक लवण होता है। क्रोमियम के बाह्य कोश का विन्यास, the outer most electronic configuration, chromium होता है 24 और 24 होता है तो इसका कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए था three D four four S two, लेकिन आपको याद होगा कि होता है three D five four S one. D में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? 5, और एस में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? 1। फोर एस का एक इलेक्ट्रॉन कहाँ इंसर्ट हो जाता है? थ्री डी में, जिससे स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है और इसलिए क्रोमियम का electronic configuration three D five four S one होता है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, क्षारीय माध्यम में के एम एन ओ फोर का तुल्यांकी भार, the equivalent weight of K M N O four in alkaline medium. मैं पहले बात करूं कि अल्कलाइन मीडियम के पहले ये जो के एम एन ओ फोर होता है इसका मॉलिक्यूलर मास होता है 158, 158 होता है। अब सबसे पहले हमको जो अल्कलाइन मीडियम की बात की है तो अल्कलाइन मीडियम में इसका जो इक्विवेलेंट मास होता है वो इक्विवेलेंट मास मोलर मास का 1 टाइम्स, अगर मोलर मास को 1 से डिवाइड कर दे तो इसके इक्वल होगा, मतलब यहाँ पर 158 बाय 1 होगा तो आंसर हमारा होगा 158। ये तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया कि अल्कलाइन मीडियम में के एम एन ओ फोर का इक्विवेलेंट मास 158 होता है। पर अगर बेटा ये पूछ लिया जाए, ये तो अल्कलाइन की बात हो गई, न्यूट्रल मीडियम में पूछ लें कि न्यूट्रल में कितना होता है, तो न्यूट्रल के लिए हम बात करें तो E is equal to M by three होता है और 158 में डिवाइड करेंगे 3 से तो हमारे पास आ जाएगा 52.67 अराउंड ये 6 6। और अगर एसिडिक मीडियम की बात करें, एसिडिक मीडिया है, मीडियम अगर एसिडिक है तो होता है एम बाय फाइव, और एम बाय फाइव मतलब 158 divide by 5, then answer is equal to 31.6 around यही आएगा 60। ये इक्विवेलेंट मास होते हैं डिफरेंट मीडिया में के एम एन ओ फोर का इक्विवेलेंट मास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी लेंथेनाइड सर्वाधिक प्रयुक्त की जाती है? कौन सा लेंथेनाइड मेटल है जो मैं <clears throat> कॉमनली यूज्ड होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन तो चार होने चाहिए, तीन ही है, पर हमारा आंसर है सीरियम। सीरियम जो है उसका बहुत यूज हो रहा है आज, कांच की पॉलिश जो होती है ग्लास की, उसमें भी इसका यूज होता है, सीरियम फॉस्फेट, सीरियम सल्फेट के फॉर्म में। नेक्स्ट है गैडोलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। Electronic configuration of gadolinium is, तो गैडोलियम जो है उसका कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए बेटा फोर एफ में सिक्स इलेक्ट्रॉन और फाइव डी जो है उसमें वन और सिक्स एस में टू इलेक्ट्रॉन, टू इलेक्ट्रॉन होने चाहिए और यहाँ पर जीरो होने चाहिए। वन होता है तो वो फोर एफ में चले जाता है। तो देखिए ये कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए, लेकिन यहाँ से इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएगा, फोर एफ में, और एफ में जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन सिक्स प्लस वन सेवन हो जाएंगे। तो ये होता है गैडोलियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो आप इसको थोड़ा सा नहीं कर लें, ये है four F seven five D zero six S one, sorry six S two, six S two आएगा। एट्थ नंबर का क्वेश्चन है, थ्री डी श्रेणी में उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था। थ्री डी श्रेणी ट्वेंटी वन एटॉमिक नंबर से लेकर थर्टी तक की है और उसमें आप जानते हैं मैग्नीज जो है वो सबसे highest oxidation number plus seven show करता है और वो कहाँ शो करता है, के एम एन ओ फोर में। तो के एम एन ओ फोर में मैग्नीज का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सेवन होता है और वही जो थ्री डी सीरीज है उसमें ऑक्सीडेशन हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर होता है। पूरी पीरियोडिक टेबल की अगर हम बात करें तो पूरी पीरियोडिक टेबल में हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर किसका होता है, ओस्मियम का, और वो ओस्मियम का ऑक्सीडेशन नंबर कितना होता है, प्लस एट होता है, याद रखेंगे। एफ ई टू पॉजिटिव में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तो अभी एफ ई टू पॉजिटिव की बात करते हैं तो F E three D six और फोर एस टू होता है, ट्वेंटी सिक्स होता है, प्लस टू बोला मतलब ये इलेक्ट्रॉन बाहर चले गए, जीरो हो गए। डी में सिक्स इलेक्ट्रॉन है, अगर डी में सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो इसका मीनिंग है कि फोर तो अनपेड रहेंगे और वन कैसा रहेगा, पेड रहेगा, और अगर फोर अनपेड है तो हमारा आंसर हो जाएगा four unpaired electron in F E two positive. Chromyl chloride परीक्षण नाम में लिखा है, chromyl chloride test is done to determine the following. तो क्लोराइड आयन जो है उसका टेस्ट होता है और क्लोराइड आयन की इससे आइडेंटिफाइड होती है, तो किसके परीक्षण किया जाता है, क्लोराइड का। नेक्स्ट है संक्रमण तत्वों के रंगीन होने का कारण, तो ये भी मैंने बताया था, transition elements are colour due to D D transition, D D transition.
तो डीडी ट्रांजिशन के कारण क्या होता है, डीडी संक्रमण के कारण क्या होता है, हमारे ये जितने भी संक्रमण तत्व ये रंगीन होते हैं। या फिर दूसरा हम लिख सकते हैं डी कक्षक में क्या होते हैं, अयुग्मित electron, unpaired electron of D orbital. तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं डी ऑर्बिटल में, इससे हमारा जो ट्रांजिशन एलिमेंट होते हैं वो कलरफुल होते हैं। झरकोनियम एंड हाफनियम, हाफनियम में एच एफ एफ स्मॉल आएगा। हाफनियम की परमाणु एवं आयनिक त्रिज्या लगभग समान होने का क्या कारण है? The reason for the atomic and ionic radii of zirconium and hafnium being almost the same. तो इसका रीजन एक ही है, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। लेंथेनाइड संकुचन जो है, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन जो है उसके कारण इन दोनों की जो आयनिक और एटॉमिक रेडाई है वो सिमिलर हो गई, समान हो गई आयनिक और परमाणु त्रिज्या, जिससे इनके गुणों में समानता आ गई थी और इनका जो पृथक्करण है, आइडेंटिफिकेशन है, मतलब आइसोलेशन है, वो भी टफ हो गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन है, मैग्नीज की अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एग्जांपल बताया था, के एम एन ओ फोर होगा राइट आंसर। के एम एन ओ फोर में एम एन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना होता है, प्लस सेवन होता है। थैंक यू। आज का हमारी class यहीं तक थी, इतनी ही class थी। तो हमने काफ़ी मेहनत करके इस वीडियो को बनाया है, इसमें मोस्ट IMP क्वेश्चन लिए हैं और हम चाहते हैं कि ये बच्चे जो हैं इसको पढ़े, अच्छे से देखें और अपना पेपर अच्छा बनाए। अपने ऑब्जेक्टिव जो है 28 मार्क्स में से 28 लाए, हमारा यही एम है। तो आप बच्चों क्या करें, अपने दोस्तों तक वीडियो को पहुंचाएं। आप खुद देखें पहले, आपको अच्छा लगे तो आपके दोस्तों को बताएं ताकि आपका टाइम ख़राब ना हो। हमारा उद्देश्य केवल आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव का जो 28 नंबर का वेटेज है उसको बढ़ाना, उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर आएँ। ठीक है, थैंक यू।